Hello friend, welcome again my channel THE BRIDGE। मैं Suresh Patel आपके अपने चैनल THE BRIDGE में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों आज का जो वीडियो है, आज का वीडियो इसमें हम opencircuit और shortcircuit के बारे में देखने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, opencircuit क्या होता है और shortcircuit क्या होता है, ठीक है, और फिर उसमें रेजिस्टेंस की वैल्यू, करंट की वैल्यू और वोल्टेज की वैल्यू को हम देखने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो सबसे पहले हम opencircuit को देख लेते हैं। ओके फ्रेंड्स, सबसे पहले हम देख लेते हैं opencircuit. opencircuit, ठीक है, जिसको हम हिंदी में खुला परिपथ भी बोलते हैं। ठीक है, खुला परिपथ भी कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो opencircuit क्या होता है? मेनली कोई भी हमारा इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक सर्किट, ठीक है, जब ब्रेक हो जाता है या फिर किसी सर्किट में से कोई ब्रेक होना या उसके बीच में से कोई तार टूटना, अर्थात उसमें फिर करंट का फ्लो ना हो पाना, जिसको हम कहते हैं opencircuit. एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए ये हमारा एक सर्किट है, ठीक है, ये रेजिस्टेंस लगा है, ठीक है, लेकिन किसी कारणवश अर्थात इलेक्ट्रिकल short circuit के कारण या फिजिकली किसी कारणवश यहाँ पर कोई ब्रेक हो जाना, ठीक है, कोई वायर का ब्रेक हो जाना या टूट जाना, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं, opencircuit कहते हैं। ठीक है, तो opencircuit में क्या होता है, करंट का फ्लो बंद हो जाता है क्योंकि यहाँ पे जो रेजिस्टेंस होता है वो इनफाइनाइट हो जाता है। ओके फ्रेंड्स, तो इसमें हम opencircuit के कुछ जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको नोट डाउन भी करते जाएंगे, जैसे कि हम हमारे सभी वीडियो में करते आते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो सबसे पहले जो opencircuit होता है, opencircuit में हमारा जो करंट जो होता है वो जीरो होता है, करंट आई का वैल्यू जो होता है वो जीरो होता है। ठीक है फ्रेंड्स, जो opencircuit है करंट को फ्लो होने के लिए हमेशा क्लोज पाथ की आवश्यकता होती है। ठीक है, और यहाँ पे हमारा सर्किट जो है वो ब्रेक हो चुका है, ओपन हो चुका है, तो ये क्लोज पाथ नहीं है, इसलिए यहाँ पे करंट हमारा फ्लो नहीं होगा, इस कारण हमारा करंट का वैल्यू जो है वो जीरो रहेगा। ठीक है, अब ये ओपन हो गया तो उसमें क्या है कि भाई यहाँ पे रेजिस्टेंस भी इनफाइनाइट, आई मीन करंट नहीं फ्लो हो पाएगा, तो यहाँ पर रेजिस्टेंस भी क्या है, इनफाइनाइट रहेगा, अर्थात अनंत रहेगा। तो रेजिस्टेंस आर जो रहेगा वो भी इनफाइनाइट रहेगा, अर्थात अनंत रहेगा। ठीक है, उस कंडीशन में ठीक है, और जो यहाँ पे वोल्टेज रहता है, ठीक है, मान लीजिए हम यहाँ पे 10 वोल्ट है, ठीक है, ये पॉजिटिव टर्मिनल है, ये नेगेटिव टर्मिनल है, ये 10 वोल्ट है यहाँ पे। तो open circuit की कंडीशन में अगर इस सर्किट के किसी भी पॉइंट पे जाके आप दो टर्मिनल के बीच अगर वोल्टेज को कंपैरिजन करेंगे तो वहाँ पर भी 10 वोल्ट ही मिलेगा। मान लीजिए ये पॉजिटिव टर्मिनल है और ये नेगेटिव टर्मिनल है, ठीक है, पहले आप एक वोल्ट मीटर लिए, ठीक है, ये वोल्ट मीटर लिए आप, एक नेगेटिव टर्मिनल यहाँ पे लगाए, पॉजिटिव टर्मिनल यहाँ पे लगाए और आप कंपेरिजन करते हो यहाँ पे ये 10 वोल्ट के लगभग बताएगा, ठीक है। ठीक वैसे ही इसको फिर यहाँ से निकाल के आप, ठीक है, यहाँ से निकालने के बाद में आप इसी वोल्ट मीटर को, इसी वोल्ट मीटर को अगर यहाँ पे लगा दिया जाए, ठीक है, यहाँ पे पॉजिटिव टर्मिनल लगा दिए वोल्ट मीटर का और यहाँ पे नेगेटिव टर्मिनल, ये वोल्ट मीटर है, तो यहाँ पर भी हमारा वोल्ट मीटर जो है वो 10 वोल्ट के बराबर हमारा जो वोल्टेज है वो इंडिकेट करेगा। तो जो वोल्टेज जो होता है हमारा, वोल्टेज क्या होता है इसमें मैक्सिमम होता है, ठीक है, मैक्सिमम होता है या अधिकतम होता है बोल सकते हैं, ठीक है। ये कंडीशन रहती है हमारी open circuit के अंदर, ठीक है। अब, अब हम यहाँ पे देख लेंगे short circuit, ठीक है, दूसरा जो देखेंगे हम short circuit अर्थात बंद परिपथ, ठीक है, जिसको ब-, हिंदी में हम बोलते हैं बंद परिपथ और इंग्लिश में short circuit कहते हैं, ठीक है। Short circuit की कंडीशन कब होती है, जब भी हमारा कोई electrical circuit, I mean electrical कोई सर्किट या इलेक्ट्रिकल परिपथ है, उसमें, ठीक है, कोई इंसुलेटर या तो ब्रेक हो जाता है या कोई दो वायर को हम आपस में कनेक्ट कर देते हैं, आई मीन किसी कारण से वो आपस में ज्वाइंट हो जाती है, तो उसमें क्या होता है, short circuit की कंडीशन आ जाती है। उस कंडीशन में क्या होता है, हमारा जो करंट होता है वो करंट हमारा जो एक एक्चुअल करंट होता है उससे कहीं मैक्सिमम फ्लो होता है, आई मीन कहीं एम्पियर ज़्यादा उसमें फ्लो होता है, ठीक है, उस जो कि हमारी short circuit कंडीशन कहलाती है। उसमें क्या होता है, मान लीजिए हमारा ये एक सर्किट हम बना लेते हैं, ठीक है, ये हमारा सर्किट है, ठीक है, ये पॉजिटिव टर्मिनल है, ये निगेटिव टर्मिनल है, ओके, ये पॉजिटिव टर्मिनल है, ये निगेटिव टर्मिनल है, ये 10 वोल्ट है, ठीक है। मान लीजिए हमारा एक रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये वैसे पहले भी क्लोज पाथ ही है, ठीक है, क्लोज पाथ ही है, क्योंकि करंट को फ्लो होने के लिए हमारा क्लोज पाथ की ही आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। तो इस कंडीशन में इस डायरेक्शन में जो हमारा करंट फ्लो होगा, करंट आई फ्लो होगा, और इस डायरेक्शन में हमारा क्या है, इलेक्ट्रॉन फ्लो होगा। लेकिन हमारे सर्किट में, ठीक है, या तो इंसुलेटर खराब हो जाता है, ठीक है, या कोई दो वायर आपस में जुड़ जाती है, या किसी भी कारण से short circuit होता है, तो उस कंडीशन में क्या होता है, जो हमारा रेजिस्टेंस होता है वो हमारा क्या होता है, जीरो होता है। या फिर हम इस प्रकार से लिख सकते हैं short circuit को, ठीक है। या दूसरा तरीका है हमारे पास short circuit लिखने का कि हम क्या करेंगे, यहाँ पे रेजिस्टेंस को हटा सकते हैं, ठीक है, रेजिस्टेंस को यहाँ से हटा सकते हैं हम, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे रेजिस्टेंस था, उसको हटा दिए और इसको डायरेक्ट short circuit कर देंगे, ठीक है, short circuit. तो short circuit किस कंडीशन में होता है आपको समझ में आ गया। तो short circuit में हमारा क्या होता है, यहाँ पे करंट जो है वो मैक्सिमम, आई मीन एक्चुअल जो करंट हमारा पहले फ्लो हो, हो रहा था जितने एम्पियर, उससे कई गुना ज़्यादा एम्पियर फ्लो होता है हमारा short circuit कंडीशन में। तो short circuit में हमारा करंट जो होता है वो होता है मैक्सिमम, ठीक है, मैक्सिमम होता है, ठीक है। और जब करंट मैक्सिमम है, ठीक है, करंट मैक्सिमम, तो यहाँ रेजिस्टेंस जो रहेगा हमारा, रेजिस्टेंस जीरो रहेगा, ठीक है, क्योंकि रेजिस्टेंस क्या करता है, हमारा करंट के फ्लो का ओपोज करता है, ठीक है। तो अगर रेजिस्टेंस मैक्सिमम रहेगा तो करंट हमारा कम फ्लो होगा और रेजिस्टेंस कम होगा तो करंट मैक्सिमम फ्लो होगा, ठीक है। तो, तो open circuit में क्या कर, हमारा रेजिस्टेंस जो है वो इनफाइनाइट है, अनंत है, इसलिए हमारा करंट जीरो है, क्योंकि ये रेजिस्टेंस जो है करंट के फ्लो का ओपोज करता है। लेकिन short circuit में क्या हमारा रेजिस्टेंस जीरो है तो हमारा करंट जो है वो मैक्सिमम रहने वाला है, ठीक है, मैक्सिमम रहने वाला है। ओके, तो उस कंडीशन में हमारा वोल्टेज क्या होता है, वोल्टेज भी हमारा या तो जीरो कह सकते हैं हम या मिनिमम कह सकते हैं, ठीक है। तो ये तीन पॉइंट जो हमारे हैं, ठीक है, ये तीनों पॉइंट हमारे open circuit, open circuit के हैं, ठीक है, open circuit के हैं, और ये तीनों पॉइंट जो है हमारे शॉर्ट, ठीक है, short circuit के हैं। तो ये, तीन तीन पॉइंट जो है open circuit और short circuit के जो आपको याद रखना है, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हमारे एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है, ठीक है। या फिर हमारे एग्जाम में इस प्रकार का डायग्राम दे देगा, ठीक है, डायग्राम दे देगा और यहाँ पे वोल्टेज को इंडिकेट कर देगा और बोल देगा ये कौन सा सर्किट है, open circuit है या short circuit. तो आपको याद रखना है कि ये open circuit है, ठीक है, open circuit है। ओके फ्रेंड्स, ठीक वैसे ही हमको इस प्रकार का सर्किट दे देगा जिसमें क्लोज रहेगा हमारा, ठीक है, चाहे यहाँ पे दूसरा कुछ दिया हो या ना दिया हो, ठीक है, यहाँ पे इस प्रकार से पूरा क्लोज पाथ रहेगा। तो पूछ लिया कि जो हमारा डायग्राम में जो सर्किट दिया है वो short circuit है या open circuit है, तो आपको इस डायग्राम देख के पहचान लेना है, ठीक है। तो ये हमारा जो सर्किट है ये है short circuit, ठीक है फ्रेंड्स। तो आई होप कि आज के lecture में हमने जो छोटा सा टॉपिक रखा था कि short circuit और open circuit से रिलेटेड, तो आपको जो भी डाउट होंगे वो क्लियर हुए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, ठीक है। वीडियो देखने के लिए धन-, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.